अगर आप एक PF अकाउंट होल्डर हैं तो वीडियो आप सबके लिए बहुत ज़्यादा जरूरी होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में आपको एक रीजन के बारे में बताने वाला हूं जो कुछ PF account holders form 31 apply करते हैं तो उनको एक रीजन के कारण एक जो उनका फॉर्म 31 है वो Reject कर दिया जाता है। वो Reject किस रीजन से करा जाता है मैं आपको वो रीजन भी बताने वाला हूँ। रीजन इस आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा। रीजन है दोस्तों जो Claim Reject करा गया है, date of leaving update in system and apply for final settlement और merge in present PF account. दोस्तों ये रीजन है हमारा जो जो क्लेम किया गया था फॉर्म 31 यानी एडवांस के लिए क्लेम किया गया था, रीजन ये आया है। तो ऐसे में क्या है दोस्तों, ना तो आप फुल एंड फाइनल से अभी SETTLEMENT कर सकते हो और ना ही इसमें क्या होगा कि ना ही आप फॉर्म 31 सेटल कर पाओगे, क्योंकि इस रिजेक्शन में बताया गया है कि आपको क्या करना है। अब मैं आपको बता देता हूं कि आपको क्या करना है। सबसे पहले इस रीजन को हटाने के लिए आपको अगर advance withdrawal करना है या फुल एंड फाइनल विड्रॉल करना है, उससे पहले आपको क्या करना होगा ताकि ये एरर ना आए, ताकि ये रीजन से Reject ना हो। तो दोस्तों इसके लिए सबसे पहले आपको आपका जितना भी पिछला PF का PF है, जितना भी पिछली कंपनी में आपने काम कर रखा है, एक से ज़्यादा कंपनी में काम कर रखा है, पिछली भी जितनी कंपनियां काम है उस सब का पैसा present में ट्रांसफ़र करना होगा। Present में ट्रांसफ़र करने के बाद आपको फिर अपना फुल एंड फाइनल SETTLEMENT के लिए क्लेम करना है। पहले फॉर्म 19, फिर तुरंत उसके बाद फॉर्म 10 सी, दोनों ही अप्लाई कर देने हैं। उसके बाद आपका जो पैसा है वो विड्रॉल होगा। अब सवाल आता है कि आप pf transfer kaise करोगे, यानी pf transfer kaise करते हैं, ये सवाल आएगा। चलिए मैं आपको pf transfer करके दिखा देता हूँ लाइव।
Pf transfer के लिए सबसे पहले इस पोर्टल पर आ जाना है, जो एम्प्लॉय प्रोविडेंट का पोर्टल है। इस पोर्टल की लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी आपको। उसके बाद देखिए इधर हमसे यूएन पासवर्ड और कैप्चा मांगा जा रहा है। उसके बाद साइन इन पे करेंगे क्लिक। साइन इन पे क्लिक करते ही दोस्तों ये हमारे आगे पॉपअप आएगा, इसको करेंगे हम लेटर। लेटर करने के बाद देखिए सबसे पहले आपको ऊपर दिख रहा होगा PF transfer करने के लिए बता रहा हूँ आपको, यहाँ पे ऑनलाइन सर्विस दिख रहा होगा। क्लिक करते ही उसके बाद कुछ ऑप्शंस खुलेंगे। इस ऑप्शन में देखिए यहाँ पर सेकंड नंबर का ऑप्शन है, one member one EPF account transfer request. Simple इस पर करेंगे क्लिक। क्लिक करने के बाद देखिए ये हमारे आगे खुल जाएगा पेज, जिसमें जिसमें हमारी सारी डिटेल है शो हो जाएंगी, जो भी हमारी डिटेल्स है। अब इसके बाद हम थोड़ा स्लो अप करेंगे, स्लाइड अप करेंगे। उसके बाद देखिए यहाँ पर स्टेप फर्स्ट लिखा हुआ आ गया है, ये स्टेप फर्स्ट है, इसे हमें कंप्लीट करना है। इसमें देखिए सबसे पहले हमें अपना एम्प्लॉयर सेलेक्ट करना है, तो इसको present पे सेलेक्ट करेंगे, जैसा बता रहा हूँ वैसे करिए। उसके बाद हमारा यूएन नंबर यहाँ पर आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर गेट डिटेल करेंगे। गेट डिटेल करते देखिए ये एस्टेब्लिशमेंट का एक ऑप्शन यहाँ पर ऐड हो चुका है गेट डिटेल करने के बाद। उसके बाद दोस्तों यहाँ से मैं अपनी कंपनी, अगर आपने मल्टीपल कंपनी में जॉब कर रखी तो सभी कंपनी को ट्रांसफ़र करना अपनी present में, और आपने एक आध कम, एक ही कंपनी में रखा तो ट्रांसफ़र की जरूरत नहीं होगी, लेकिन एक से ज़्यादा कंपनियाँ तो ट्रांसफ़र करना ही पड़ेगा। तो यहाँ पर हम अपनी कंपनी को सेलेक्ट कर लेंगे, हमारी जो सी भी कंपनी का पैसा ट्रांसफ़र करना है। अब देखिए यहाँ पर इसका ऑलरेडी हो रखा है, तो ये ऑलरेडी जो इसका ऑलरेडी हो रखा है, अगर आप सेलेक्ट करोगे तो ऑलरेडी सेटल्ड आ जाएगा, ऑलरेडी ट्रांसफ़र रिक्वेस्ट आ जाएगा लिखा हुआ, लेकिन जो नहीं कर रखा होगा उसका नहीं आएगा। अब देखिए जिस पर इस पर इसका अभी ट्रांसफ़र नहीं हुआ तो ये डिटेल मेरी यहाँ पर आ गई। मेरी सारी कंपनी आपको शो नहीं हो रही होंगी क्योंकि ये हाइड है। अब देखिए आपकी शो हो जाएंगी, जैसे इस एस्टेब्लिशमेंट का ये ऑप्शन है, आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, उसके बाद आपकी सारी आईडी शो हो जाएंगी, सारी कंपनी का नाम शो हो जाएगा। अब देखिए क्लिक करते ही ये मेरी जो आईडी है, जो मेरी मेंबर आईडी है, इसका पैसा ट्रांसफ़र नहीं हो रखा है present में, तो इसको ट्रांसफ़र अब कैसे करेंगे।
सेलेक्ट करने के बाद अब यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद देखिए थोड़ा सा और नीचे आएंगे। थोड़ा सा नीचे आने के बाद यहाँ पे स्टेप टू दिया हुआ है, आपको दिख रहा होगा स्टेप टू दिया हुआ है। यहाँ पर हम इसको करेंगे क्लिक। क्लिक करने के बाद हमें करना होगा गेट ओटीपी। अब देखिए ओटीपी डालने के बाद आपको यहाँ पे ग्रीन कलर में सबमिट, इस पर करेंगे क्लिक। क्लिक करने के बाद देखिए लोड हो रहा है, थोड़ी देर आपकी लोडिंग होगा। उसके बाद देखिए ये सक्सेसफुली ट्रैक, यहाँ पे देखिए status can be tracked from here, the claim has been successfully submitted, यहाँ पे लिख रहा है ना, आपको दिख रहा होगा। देखिए आप इसको देखेंगे कैसे कि रिक्वेस्ट यहाँ पर ऑनलाइन सर्विस पे यहाँ पे ट्रैक क्लेम स्टेटस है, सिंपल इस पर करेंगे क्लिक। क्लिक करने के बाद देखिए अब इसको सबसे नीचे आ जाएंगे। सबसे नीचे आने के बाद देखिए यहाँ पर आपका जो दिख जाएगा, आपने जो भी रिक्वेस्ट डाली है वो रिक्वेस्ट हमने ये डाली है, जिसमें मेरी ये आईडी है, इस आईडी का पैसा मैं इस वाली आईडी में ट्रांसफ़र कर रहा हूँ। यहाँ पर लिखा रहा है पेंडिंग एट प्रेजेंट एम्प्लॉयर। पहले हमारा प्रेजेंट एम्प्लॉयर जो आपकी आप यहाँ आपने काम करके छोड़ा है अभी अभी एकदम नया नया, या आप अभी काम कर रहे हो, वो आपका प्रेजेंट एम्प्लॉयर है। ये पहले इसको ये अप्रूव करेगा, उसके बाद आपका फील्ड ऑफिस अप्रूव करेगा, उसके बाद आपका पैसा ट्रांसफ़र हो जाएगा।
तो आपके इस रीजन का, इस रिजेक्शन रीजन का यही Solution है। सबसे पहले आप जितनी भी कंपनी में आपने काम कर रखा है सारी कंपनी का पैसा अपनी प्रेजेंट कंपनी में ट्रांसफ़र कर लें। ट्रांसफ़र करने के बाद अपना फॉर्म फाइनल SETTLEMENT के लिए अप्लाई करें, फॉर्म 19, फॉर्म 10C, PF और Pension का दोनों का फुल एंड फाइनल SETTLEMENT के लिए अप्लाई करें। SETTLEMENT के लिए अप्लाई कैसे करते हैं PF और Pension दोनों का, उसके लिए आपको ये वीडियो है, इस वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, ऊपर आई बटन में भी मिल जाएगी। तो इस वीडियो को देखें, इसके बाद अपना अप्लाई कर दें। पहले आपको ये रिक्वेस्ट डालनी है ट्रांसफ़र के लिए, फिर ट्रांसफ़र हो जाए उसके बाद आपको फुल एंड फाइनल SETTLEMENT के लिए अप्लाई करना है। उसके बाद आपका कोई भी रिजेक्शन एरर नहीं आएगा, आपका क्लेम SETTLEMENT कर दिया जाएगा, फुल एंड फाइनल आपका सेटल्ड कर दिया जाएगा PF और Pension का पैसा। तो ये कुछ जानकारी आप सबके साथ शेयर करनी थी। आशा करता हूँ आप सबको जानकारी अच्छी लगी होगी, आप सबको मदद मिली होगी इस वीडियो से। वीडियो आपको पसंद आई, वीडियो आपको अच्छी लगी या वीडियो से आपको कोई मदद मिली हो दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर कर दें। वीडियो कमेंट सेक्शन में वीडियो कैसी थी, और दोस्तों ऐसी ऐसी नॉलेजेबल और इंफॉर्मेटिव वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, क्योंकि ऐसी ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियो आप सबको दिखाता रहता हूं, आप सबके लिए डालता रहता हूं इस चैनल पर। मेरा उद्देश्य यही है कि PF के रिगार्डिंग आप सबको हर एरर, हर अपडेट का आपको अपडेट देता रहूँ, यही मेरा एक उद्देश्य होता है आप सबके लिए। दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेट जरूर कर दें। चलिए दोस्तों अब चलता है, मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, अपने आसपास साफ सफाई रखिए। बाय बाय, जय हिंद।